हेलो ब्रिलियंट्स, अभी हम कर रहे हैं 8th class के लिए elements math chapter number 18 exercise 18.1। Chapter का नाम है mensuration 1 area of polygons. यहाँ पर पॉलीगन के एरिया के साथ साथ, पॉलीगन मतलब जो सिर्फ साइडों से मिलके बना हुआ हो, तो उनका एरिया कोई शेडेड एरिया है तो कुछ डायरेक्ट एरिया होगा, लेकिन यहाँ पर हमें जो ये पॉलीगन के अंदर जो डॉटेड पार्ट आपको नज़र आ रहा है इसका एरिया हमें निकालना है। टोटल 5 पार्ट्स है जिसमें से 2 पार्ट्स के हम कर चुके हैं Videos और अब ये तीसरा पार्ट है, तो ये करते हैं। इस पार्ट को करने के लिए आपको टोटल 3 फार्मूलों का इस्तेमाल करना होगा। एक फार्मूला होगा जो ये स्क्वायर नज़र आ, आ रहा है, इस स्क्वायर का एरिया निकालना। दूसरा काम होगा कि आपको जो ये वाला पार्ट है सेमी सर्कल और जो ये वाला पार्ट है सेमी सर्कल, इन दो सेमी सर्कल का एरिया आपको निकालना होगा। तो जो ये टोटल जो स्क्वायर आपके सामने है, इस स्क्वायर का, इस स्क्वायर का एरिया आपको निकालना होगा, ठीक है। स्क्वायर का एरिया और सेमी सर्कल का एरिया, दो हो गए फार्मूले। Is that clear? एक ये वाला हो गया सेमी सर्कल का एरिया और एक जो स्क्वायर है उसका एरिया। और जो थर्ड फार्मूला इस्तेमाल होगा वो होगा शेडेड एरिया के लिए, शेडेड जो रीजन है उसका एरिया निकालने के लिए। शेडेड रीजन जो एक तो ये वाला है और एक ये वाला जिसमें डॉट डॉट लगी हुई है, इसका एरिया निकालना है। तो टोटल स्क्वायर के एरिया में से इन दोनों सेमी सर्कल का एरिया माइनस कर देंगे जो कि पिंक पार्ट है, तो हमें शेडेड एरिया मिल जाएगा। तीन फार्मूले समझ में आ गए, सर्कल का एरिया, स्क्वायर का एरिया और फिर शेडेड रीजन के एरिया के लिए स्क्वायर का एरिया माइनस में दो सेमी सर्कल का एरिया, और आपका आंसर आ जाएगा। ओके, तो चलिए अब इसको सॉल्यूशन को लिखना स्टार्ट करते हैं। In the case of स्क्वायर, स्क्वायर के केस में जो साइड है स्क्वायर की वो है सेवन प्लस में सेवन करेंगे, क्योंकि जो स्क्वायर है, जो ये साइड नज़र आ रही है आपको, इसमें ये पूरी साइड दोनों सेवन को प्लस करके आपको मिलेगी। Seven plus seven is equal to fourteen centimetre. Area is equal to side multiply side होता है, या फिर आप ये भी लिखते हैं साइड पावर टू, तो भी एक ही बात होगी। साइड आ गई fourteen centimetre multiply fourteen, fourteen multiply fourteen होता है two ninety six centimetre square. Area है तो पावर टू में आएगा, याद रखिएगा, सेंटीमीटर में नहीं। एक तो यूनिट आप नहीं लिखते, गलती ये है, और अगर यूनिट लिखते हो तो सही नहीं लिखते तो दूसरी गलती है, और अगर सही लिखते हैं तो बहुत अच्छी बात है। तो पावर टू और आप इसमें लगाएंगे, सेंटीमीटर की पावर टू, क्योंकि इसमें लेंथ मल्टीप्लाई लेंथ आई है, तो मीटर सेंटीमीटर मल्टीप्लाई सेंटीमीटर तो सेंटीमीटर स्क्वायर। बोलिए क्लियर है? ये था सॉल्यूशन जिसमें हमने किया स्क्वायर का एरिया, वो निकाला। आप चाहें तो 14 को 14 से मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं। 14 फोर जार fifty six, six five, fourteen one jar fourteen, fourteen and five nineteen, one ninety six. आपको टेबल लर्न नहीं है ना? बोलो बताओ सच सच, मन में सोचा कुछ? मैंने सुना आपको टेबल लर्न नहीं है। कुछ बच्चों ने कहा कि हाँ टेबल लर्न है, वो अच्छी बात है, आपको टेबल लर्न ज़रूर अच्छे से होनी चाहिए। क्लियर है? तो फिर वन टू टेन तो अच्छे से आनी ही चाहिए, साथ ही साथ फिर आपको ट्वेल्व से नाइनटीन ये भी अच्छे से आनी चाहिए। टेन और इलेवन जो है वो तो आसान होती ही है, और ट्वेंटी भी। तो ये टेबल्स आपको अच्छे से आनी चाहिए इन चीज़ों के लिए। कैलकुलेशन फास्ट हो जाती है, एक्यूरेसी लेवल बढ़ जाता है। तो ये था हमारा एक पार्ट जिसमें हमने एरिया ऑफ सर्कल निकाला, और अब जो हम करने जा रहे हैं वो होगा सेमी सर्कल का area. In the case of semi circle हमें चाहिए इसके लिए रेडियस। अब जो आपको नज़र आ रही है डॉट, इस डॉट जो कि सेंटर है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो है ये रेडियस हुआ, तो इसकी जो रेडियस है वो है सेवन सेंटीमीटर।
एरिया इसका होगा पाई आर स्क्वायर, साथ में हाफ और आएगा क्योंकि ये सर्कल का आधा है। सर्कल के एरिया के लिए पाई आर स्क्वायर का इस्तेमाल करते हैं क्योंकि सेमी सर्कल है ये सर्कल का आधा, तो इसमें हाफ और इंक्लूड कर लिया। बोलिए क्लियर है ये? Very good. अब सेम जो चीज़ है वन बाय टू वो हम लेंगे। वन बाय टू पाई की वैल्यू हम यहाँ पर लेंगे ट्वेंटी टू बाय सेवन और आर की वैल्यू तो सेवन ही है, ये वाली यहाँ से लेकर के यहाँ तक की जो सेवन सेंटीमीटर, मल्टीप्लाई में सेवन मल्टीप्लाई सेवन, क्लियर है। अब इस सेवन से ये सेवन कट गया और इस टू से ये ट्वेंटी टू कट गया और इलेवन आ गया। इलेवन और सेवन ये दो ऊपर बचते हैं। इलेवन मल्टीप्लाई सेवन हुआ सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर स्क्वायर। एरिया है तो पावर टू में आएगा। Is that clear? Very good. तो इस तरीके से हमने ये वाला जो सोल्यूशन है ये वाला भी पार्ट कर लिया है। अब करते हैं नेक्स्ट पार्ट। ये तो था जो कि एक सेमी सर्कल का आया है, दो सेमी सर्कल का एरिया हमें निकालना होगा। Area of two semi circles is equal to two multiply area of one semi circle. एक सेमी सर्कल का एरिया हमने निकाला था सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर स्क्वायर, तो टू का होगा टू मल्टीप्लाई कर देंगे और टू मल्टीप्लाई सेवेंटी सेवन होता है one hundred fifty four centimetre square. तो ये हो गए हमारे दोनों सेमी सर्कल का एरिया निकाल दिया और स्क्वायर का एरिया निकाल दिया। अब नेक्स्ट पार्ट जो शेडेड पार्ट है उसके लिए हमें इन दोनों की ज़रूरत थी जो हम निकाल चुके हैं। तीसरा फार्मूला इस्तेमाल करते हैं। ये तो यूनिटरी मेथड का इस्तेमाल किया था हमने, एक का हमने निकाल लिया था तो दो का निकालने के लिए टू से मल्टीप्लाई कर दिया। और अब हम निकालते हैं शेडेड एरिया का जो वैल्यू है वो क्या होगी। Area of shaded region, Is equal to area of circle minus में area of two semi circle is equal to area of circle नहीं होगा, ये तो गलती होगी, area of square, sorry, square का एरिया हमने निकाला था 196 और जो दो सेमी सर्कल का एरिया है वो आया 154 सेंटीमीटर स्क्वायर। माइनस करके हमें क्या मिलेगा, six minus four two, nine minus five four, forty two, forty two centimetre square. Clear हो गया आपको ये? Very good. तो आप इसने, हमने जो इसके पार्टीशन किए हैं, टोटल चार पार्टीशन किए हैं, जिसके अंदर पहला पार्टीशन है, यहाँ पर स्क्वायर का एरिया हमने निकाला जिसमें साइड 14 सेंटीमीटर ली और जो फार्मूला इस्तेमाल किया वो ये वाला। सेकंड पार्ट के अंदर हमें, हमने क्या किया, एक सेमी सर्कल का एरिया निकाला जिसमें रेडियस 7 सेंटीमीटर ली। सेमी सर्कल के एरिया के लिए जो फार्मूला इस्तेमाल किया half pi r square, calculation की 77 सेंटीमीटर स्क्वायर आया। थर्ड पार्टीशन के अंदर हमने area of two semi circles निकाला, जिसमें एक सेमी सर्कल का एरिया हमने निकाल लिया था, टू का निकालने के लिए सिर्फ एक के एरिया को टू से मल्टीप्लाई किया और आंसर आया। इसके लिए दो सेमी सर्कल के एरिया के लिए। फोर्थ पार्ट के अंदर एरिया ऑफ शेडेड रीजन जो कि हमारा टारगेट था, एरिया ऑफ सर्कल माइनस में area of two semi circles ये निकाला। सर्कल का जो स्क्वायर का area, area of square minus में area of two semi circles, area of square 196 आया था और दो सेमी सर्कल का एरिया 154 सेंटीमीटर स्क्वायर आया, माइनस करके 42 सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया। ये हमारा हुआ फाइनल आंसर। बोले क्लियर है? कोई दिक्कत है तो आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं। बाकी आपको क्या करना चाहिए, इसे टुकड़ों में करना चाहिए। अगर कोई दिक्कत आए तो आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं। पहले एक टुकड़ा अच्छे से समझ लीजिए, एक टुकड़ा अच्छे से समझ में आने के बाद दूसरा टुकड़ा कीजिए, दूसरा टुकड़ा अच्छे से आने के बाद तीसरा टुकड़ा कीजिए और इसे करके देखिए। अगर आपने ये सोचा कि भाई मैंने समझ लिया और मुझे आ गया, तो ये आपकी गलतफहमी हो सकती है अगर आपकी प्रैक्टिस मैथ के अंदर नहीं है तो। और धीरे धीरे जब आपकी प्रैक्टिस ज़्यादा हो जाएगी तो आप बड़े पार्ट्स यानी कि दो दो तीन तीन पार्ट्स या पूरा क्वेश्चन भी एक साथ कर सकते हैं। तो मैं चाहता हूं कि आप इसे टुकड़ों में कीजिए और अगर आपकी अच्छी प्रैक्टिस है, आप अच्छे हैं मैथ के अंदर, तो फिर आप पूरा पार्ट एक साथ करते रहिए।
तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम करेंगे next part of this question. Always have a great time. Thank you students, bye.